So hello everyone, JSSC GURUKUL आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करता है। इस प्रकार आज हम लोग दो वैकेंसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहली वैकेंसी ये आप जो देख पा रहे होंगे, ये Utkarsh Small Finance Bank के तरफ से यह वैकेंसी निकल के आ रही है और ये दिन प्रतिदिन यह वैकेंसी अपने प्रगति को चरम सीमा पर पहुंचाने की प्रयास में लगी हुई है। इस प्रकार झारखंड के बहुत सारे ज़िलों में इसका ब्रांच भी आप लोग को देखने को मिलेगा। जस्ट पंद्रह बीस दिन पहले ही एक और वैकेंसी इसके रिगार्डिंग आप लोग को दिया गया था जानकारी, और साथ ही साथ और एक वैकेंसी यहाँ पे इसी बैंक से रिगार्डिंग वैकेंसी निकाली जा चुकी है। सबसे पहले यहाँ पे यदि हम लोग बात करते हैं क्या क्वालिफिकेशन, कब इसके एग्जामिनेशन फॉर्म ये अप्लाई किए जाने, तो इन सभी टॉपिक्स पर हम लोग बातें करने वाले हैं। सबसे पहले देखिए ये पीओ लेवल की आप लोगों की वैकेंसी है, जो कि डायरेक्टली आप लोग का रिटेन एग्जामिनेशन बेस लिया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो एज इसमें देखिए आप, एज आपका इक्कीस से सत्ताईस वर्ष के बीच में आपका एज मांगा गया है, with a minimum fifty प्रतिशत aggregate marks in graduation. Graduation में आपके कम से कम फिफ्टी प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए किसी भी स्ट्रीम से है। इसमें ये मायने नहीं रखता कि जैसे अधिकांश बैंक में एस बी आई या फिर कोई भी बैंक आप देखते होंगे, बी ओ बैंक्स, इन सभी बैंक्स में आप लोग को मांगा जाता है कि बी कॉम होना चाहिए, कॉमर्स से ही ग्रेजुएशन होना चाहिए। बट इस प्रकार की क्राइटेरिया यहाँ पे आप लोग को नहीं देखने को मिल रही है। सिंपल आप फिफ्टी प्रतिशत के साथ आपने ग्रेजुएशन पास किया है, चाहे किसी भी स्ट्रीम से, आर्ट्स हो, चाहे आप लोगों ने arts, commerce, science, BSc, BA, BCom, किसी भी स्ट्रीम से आप लोगों ने ग्रेजुएशन पास किया है तो आप इसके लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं। एज देख लीजिएगा इक्कीस से सत्ताईस वर्ष के बीच में मांगा गया है। And candidate may share their updated resume at, तो आप लोगों को यहाँ पे फॉर्म किस प्रकार भरना है, तो अपडेटेड रिज्यूम, आप लोग का नया रिज्यूम, अपडेटेड पूरा कंटेंट वाला रिज्यूम तैयार कर लेना है और इस ईमेल पर आप लोग को शेयर कर देना है V I S H E S H at the rate Utkarsh dot bank. इस ईमेल पर आप लोग को मेल कर देना है अपने रिज्यूम को। जब उस मेल को रिज्यूम कीजिएगा, ये आप लोग का एप्लीकेशन है और ये अंतिम तिथि रखी गई है तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस। तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस तक आप इसके लिए इस रिज्यूम को इस ईमेल पर, कौन सा ईमेल, यहाँ पे एक एक स्पेलिंग ईमेल आप लोग ठीक से मिला लीजिएगा, क्योंकि एक स्पेलिंग भी मिस्टेक हो सकता है तो आप लोग का सही ईमेल पर ये रिज्यूम नहीं जाएगा। इसलिए बारीकी से पूरा एक एक वर्ड आप लोग को ईमेल देखना है। ये अंतिम तिथि रखी गई है तेईस नवंबर के तक। और जैसे आप लोग यहाँ पे रिज्यूम दीजिएगा तो उसके बाद फिर आप लोग को क्या करना है, रिज्यूम देने के बाद वो आप लोग को कांटेक्ट करेंगे अपने ईमेल के ही थ्रू कि आप लोग को कब रिटेन एग्जामिनेशन देना है और क्या इंटरव्यू आप लोग को देनी है। सो देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे साफ साफ तौर मेंशन है।
Written test followed by a personal interview. Written test के साथ साथ आप लोग का इंटरव्यू भी यहाँ पे लिया जाएगा, कंडक्ट करवाया जाएगा। सबसे पहले रिटेन एग्जामिनेशन, देन आफ्टर उसके बाद आप लोग का इंटरव्यू यहाँ पे कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो इसका कब इंटरव्यू होगा, कब रिटेन एग्जामिनेशन होगा, वो भी आप लोग को इसी प्रकार इसका जो वेबसाइट है, यहाँ पे वेबसाइट देख सकते हैं। यहाँ पे वेबसाइट पे आप लोग को विजिट करते रहना होगा। ये है इनका वेबसाइट, इस वेबसाइट पर विजिट करते रहना होगा। साथ ही साथ आपके ईमेल पर ही वो भेज दिया जाएगा कि किस दिन आप लोग के रिटेन एग्जामिनेशन है और किस दिन आप लोगों के ये इंटरव्यू है। सो और दूसरी वैकेंसी अब हम लोग देख पा रहे होंगे जिसमें कि एक सौ उनतीस पदों पर यह वैकेंसी देखने को मिल रही है। यह वैकेंसी है जनजातीय विश्वविद्यालय में कर्मियों के एक सौ उनतीस पद होंगे सृजित और कौन-कौन से पोस्ट होंगे वो भी यहाँ पे जिक्र किया गया है। जैसा कि ये देश का दूसरा, देश का दूसरा ये जनजातीय विश्वविद्यालय है। इससे पहले मध्य प्रदेश में शायद एक पहला, देश का पहला मध्य प्रदेश में जनजातीय विश्वविद्यालय की वहाँ पे उद्घाटना स्थापना की गई है। और देश का दूसरा जनजातीय विश्वविद्यालय जो कि हमारे झारखंड में, कहाँ पे, हमारे झारखंड में रांची में ये स्थापित, सॉरी जमशेदपुर में ये स्थापित की गई है। और ये विश्वविद्यालय का नाम क्या है, पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय जमशेदपुर में। कहाँ पे, जमशेदपुर में इस विश्वविद्यालय को स्थापित किया गया। अब चलिए देखते हैं किन किन पदों पर यह वैकेंसी होगी। सो पद यहाँ पे साफ साफ तौर पर ये जिक्र किया गया है, देख सकते हैं इन पदों पर वैकेंसी आने वाली है। ये सृजित है, जब इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा उस समय भी आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। बट यहाँ पे पहले ही आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया जा रहा है। जैसा कि एक कैलेंडर नहीं होता है, तो ये कैलेंडर को ही आप लोग समझ लीजिए किस किस श्रेणी में कितने पद होंगे सृजित, देख लीजिए। सहायक अध्यापक के छत्तीस पद रहेंगे, सह प्रधानाध्यापक के चौबीस और प्राध्यापक के बारह, गैर शैक्षणिक पदाधिकारी के दस और शिक्षकोत्तर कर्मी के सैंतालीस पत्र, जिसमें कि शिक्षकोत्तर कर्मी जो रहेंगे सैंतालीस, जिसमें कि अलग-अलग कुछ क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ ग्रेजुएशन इस प्रकार मिनिमम मांगे जाएंगे। बट जो शिक्षिका है, शिक्षिका के लिए जाहिर सी बात है यहाँ पे आप लोग को बीएड ये सब मांगा ही जाएगा। बट ये जो शिक्षकोत्तर कर्मी है यहाँ पे आप लोग को सिंपल आप लोग को जैसे कि ऑफिस मैनेजमेंट इस सब में रखने के लिए टेन ट्वेल्व ग्रेजुएशन इस प्रकार सिंपल यहाँ पे आप लोग को एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगे जाएंगे। बाकी इसका नोटिफिकेशन जब आता है तब आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। बाकी जो भी कैंडिडेट एलिजिबिलिटी रखते हैं, और यहाँ पे जो ये Utkarsh Small Finance Bank के तरफ से आया है, तो यहाँ पे कोई भी आप लोग का आवेदन शुल्क नहीं लग रहा है। तो यहाँ पे आप लोग को क्या करना है, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है आप लोग निश्चिंत ही यहाँ पे अपना रिज्यूम शेयर कर दीजिए। बाकी आगे का क्या प्रोसेस होगा नहीं होगा वो तो आगे आने वाला समय ही बताया जाएगा, बट जो अपॉर्चुनिटी है इस अपॉर्चुनिटी में आप लोग खरे उतरने का प्रयास कीजिए।